हेलो एवरीवन, हम देख रहे हैं subject numerical methods in chemical engineering और इस सब्जेक्ट के अंदर अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है unit number one approximations and error. अब हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर जो टॉपिक देखा था ये यूनिट नंबर वन के अंदर, वो था सिग्निफिकेंट फिगर्स, यानी कि हम उसको बोलते हैं सिग्निफिकेंट डिजिट। ओके, और हमने दो चीज़ डिस्कस की थी, वो थी एग्जैक्ट नंबर एंड दूसरे थी अप्रोक्सीमेट नंबर, राइट। तो आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ एरर के बारे में और राउंड ऑफ क्या होता है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, राइट। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए, टाइप्स ऑफ एरर समझने से पहले हम देखते हैं कि एरर है क्या। हम अभी कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तो कोई भी स्टेज पे जो एरर है वो अकर हो सकती है। तो एरर का मतलब क्या होता है? Error is nothing but the difference. किसके बीच में डिफरेंस? तो true value and approximate value के बीच में डिफरेंस। ट्रू वैल्यू यानी कि एग्जैक्ट वैल्यू। ओके, सो हम क्या करेंगे यहाँ पे ट्रू वैल्यू को हम नाम दे देंगे एक्स, एक्स से डिनोटेट करेंगे कैपिटल एक्स से, राइट। और उसकी जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो है उनको हम डिनोटेट करेंगे एक्स डैश से। सो, जो हमारी ट्रू वैल्यू है एक्स एंड अप्रोक्सीमेट वैल्यू है एक्स डैश, उसके बीच में जो डिफरेंस है वही हमारा क्या हो जाएगा, error. Okay, so types of error में पहली जो एरर है वो है absolute errors. So absolute error जो है वो एकदम सिंपल है। जैसे हमने अभी बोला कि जो हमारी ट्रू वैल्यू है एक्स एंड अप्रोक्सीमेट वैल्यू है उसका हम क्या करेंगे, डिफरेंस करेंगे, और जो भी डिफरेंस आएगा उसका हम मोड़ लेंगे, मॉड्यूलस, राइट। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एब्सोल्यूट एरर। तो वो एरर को हम डिनोटेट करेंगे ई और सफिक्स में क्या लिखेंगे, ए लिखो स्मॉल में या कैपिटल ए लिखो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक। सो जो भी डिफरेंस है true value and approximate value का, उनका हमें क्या करना है, मॉड्यूलस करना है। सो वो हमारे क्या हो जाएगी, एब्सोल्यूट एरर हो जाएगी, गेटिंग। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको अच्छी तरह से करना है, बहुत ही ईजी है। Then absolute error के बाद जो नेक्स्ट आती है वो है रिलेटिव एरर। अब रिलेटिव एरर जो है वो भी एकदम ईजी है। ये जो रिलेटिव एरर्स जो है वो एक्चुअली है क्या, तो जैसे हमने अभी एब्सोल्यूट एरर बोला ना कि वो that is the difference between x and x dash, that means exact value and approximate value का डिफरेंस। ओके, उसको हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय एग्जैक्ट वैल्यू, यानी कि कैपिटल एक्स से डिवाइड करेंगे और उसका क्या करेंगे हम मॉड्यूलस करेंगे।
तो उनको क्या बोलेंगे हम, रिलेटिव एरर, और उसको डिनोटेट करेंगे एरर का ई और रिलेटिव का हम स्मॉल are लिखो या तो कैपिटल आर लिखो, गेटिंग। सो ये हमारा क्या हो जाएगी, रिलेटिव एरर। तो जो हमारी एब्सोल्यूट एरर थी, ओके, उसको हमने नॉर्मलाइज किया किससे, एग्जैक्ट वैल्यू यानी कि एक्स से, तो हमें मिला रिलेटिव एरर। ओके, तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है, रेडी। चलिए, तो ये भी पूछा गया है एक बार एग्जाम के अंदर। अब देखिए ये जो हमारे रिलेटिव एरर जो आई ना, मॉडुलस के अंदर x minus x dash divided by x, okay, उनको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। आप ये हंड्रेड को बाहर मल्टीप्लाई करो या ये मॉडुलस के अंदर करो, दोनों सेम ही है, राइट। सो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें और एक एरर मिलेगी, वो है हमारी परसेंटेज एरर। ओके, उसको क्या बोलते हैं, percentage error. So relative error जो भी आई उनको हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। तो सी यहाँ पे है देखिए percentage error. Okay, so percentage error को हम डिनोटेट किया है ईपी से, which is equal to the E R into hundred. E R means relative error. So ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा परसेंटेज एरर। तो ये हमने तीन एरर देखी है, absolute, relative and percentage error. बहुत ही ईजी है। ओके, इसके लिए आपको सिंपल कंसिडर करना है, एग्जैक्ट यानी कि ट्रू वैल्यू जो है हमारे एरर की वो एक्स एंड अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो है वो एक्स डैश। चलिए अब हम नेक्स्ट एरर के बारे में बात करते हैं, वो है ये inherent error. अब ये inherent error है क्या? तो सिंपल लैंग्वेज में आपको बोलूँ कि ये जो एरर है वो ऑलरेडी हमारा जो एग्जाम्पल है उसका जो क्वेश्चन है, स्टेटमेंट, उसके अंदर ही एरर होती है। उसकी वजह से हम कैलकुलेशन हम करेंगे, वो एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे तो वो जो एरर है वो कंटिन्यू आती रह जाएँगी, नेक्स्ट स्टेप में भी आती रहेगी। गेटिंग? सो उसको बोलते हैं इनहेरेंट। अब देखिए ये है क्या एग्जैक्टली। तो डेटा जो है, क्वेश्चन जो है हमारा, उसमें जो डेटा दिया होता है वो डेटा जो है वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है। ओके, हमें रियल वैल्यू नहीं मिलती, वो डेटा जो दिया है वो ऑलरेडी अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। अभी अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है तो उसमें आप उसका डिफरेंस आप रियल वैल्यू से करोगे तो आपको थोड़ा बहुत तो एरर मिलेगी ही, जैसे हमने अभी देखा। ओके, रियल वैल्यू एंड जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू का डिफरेंस है उसको ही हम क्या बोलते हैं, एरर बोलते हैं। सो ऑलरेडी जो हमें एग्जाम्पल के स्टेटमेंट में जो डेटा दिया हुआ है वही कौन से टाइप का है, ये एक्स डैश, that means कि अप्रोक्सीमेट वैल्यू है।
तो वहीं पे ही एरर है। तो हम आगे कैलकुलेट करेंगे, सॉल्व करेंगे एग्जाम्पल को, तो ये एरर जो है वो हमारी आगे आती ही जाएगी, यानी तो उसकी वजह से जो भी एरर आती है उसको बोलते हैं inherent error. अब ये inherent error जो है उसको हम मिनिमाइज किस तरह से कर सकते हैं? तो सिंपल सी बात है कि हमें जो डेटा देते हैं ना, ओके, एग्जाम्पल के अंदर, वो डेटा हमें अच्छी तरह से यानी कि बेटर डेटा लेना है। अप्रोक्सीमेट डेटा ही होता है, लेकिन हम वही डेटा को हम थोड़ा एग्जैक्ट वैल्यू लाने की ट्राई करते हैं, है ना। वो डेटा हम अच्छी तरह से एक्यूरेट डेटा दिया होता है तो ये inherent error जो है वो आएगी ही नहीं, या तो मिनिमाइज हो जाएगी, राइट। तो बहुत सिंपल है ये चीज़। चलिए अभी हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, वो है truncation error. ओके, यहाँ पे थोड़ी स्पेलिंग में मिस्टेक है, हम इस तरह से लिख सकते हैं ट्रंक के इस तरह से, ओके, truncation error. अब देखिए ये truncation error है क्या। तो अभी इनफाइनाइट सीरीज़ के बारे में तो हमने बहुत कुछ पढ़ा है। मैं सिंपल एग्जांपल दूँ आपको तो वो है आपकी Taylor series. Okay, so Taylor series को हम बताएं तो किस तरह से बता सकते हैं, मैं यहाँ पे लिख के बताता हूँ। Y इक्वल टू हम लिख सकते हैं y of x equal to y of zero plus x into y dash of zero plus next क्या आएगा x cube by three factorial into y double dash of zero plus dot dot dot, आगे सीरीज आती जाएगी। तो ये इनफाइनाइट सीरीज आती है, राइट। तो ये सीरीज़ को हम क्या करते हैं, इनफाइनाइट को फाइनाइट सीरीज़ में कन्वर्ट करते हैं। कैसे? तो ये बीच में से उसको ट्रंकेट कर देते हैं हम, यानी कि हम वहाँ से उसको ब्रेक कर देते हैं। गेटिंग? हम मान लो कि हमने यहाँ पे ब्रेक कर दिया, यहाँ तक ही हम लिखते हैं, ये आगे का जो है जो भी सीरीज़ में आएगा उनको हम कंसिडर ही नहीं करते, उसको इग्नोर कर देते हैं, राइट। तो इनका जो भी आंसर आएगा वो एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू ही आएगी हमारी, वो एग्जैक्ट रियल वैल्यू हमारी नहीं आएगी, गेटिंग। तो उसकी वजह से जो भी एरर आती है उसको बोलते हैं truncation error. गेटिंग? किसको बोलते हैं? तो कि हम इनफाइनाइट सीरीज जो होती है उसको हम ट्रंकेट कर देते हैं, यानी कि ब्रेक कर देते हैं, यानी कि हम बोल सकते हैं कि उसको फाइनाइट सीरीज में कन्वर्ट कर लेते हैं। ओके, एग्जाम्पल को सॉल्व करना है, थोड़ा इजी मेथड से करना है और थोड़ा कम टाइम में करना, तो हमें ये करना पड़ता है, राइट। सो उसका जो भी आंसर आएगा वो हमें किस कैसा मिलेगा, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू मिलेगी, तो वो फिर से एरर आएगी, राइट। तो यहाँ पे बुक में भी एक एग्जाम्पल दिया है, देखिए ई रेस टू एक्स, ये जो है उसको हम एक्सपांड करते हैं तो इस तरह की सीरीज आती है। देखिए One plus x plus x square by two factorial plus x cube by three factorial plus हम आगे आते जाएंगे, लिखते जाएंगे तो आएगा x raise to four by four factorial plus x raise to five by five factorial plus dot dot dot. तो ये सीरीज़ जो है हमारी इनफाइनाइट सीरीज़ है, राइट। उसको हम बोलते हैं एक्स, यानी कि हमारी ये एग्जैक्ट वैल्यू है, रियल वैल्यू है, ऐसा बोलते हैं। तो देखिए अब उसको हम क्या करते हैं, ट्रंक कर देते हैं, है ना। ओके, ट्रंकेटिंग करेंगे यानी कि उसको ब्रेक करेंगे। कहाँ तक हम लिखते हैं ये ई रेस टू एक्स का जो एक्सपेंशन है सीरीज़ में, उसको हम अभी ये x cube by three factorial तक ही लिखते हैं। उसके आगे का जो भी हमारी टर्म आएगी उसको हम क्या करते हैं, निग्लेक्ट कर देते हैं, यानी कि इग्नोर कर देते हैं, राइट। तो यहाँ तक का जो भी आंसर आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, एक्स डैश, यानी कि ये हमारी अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी। तो ये जो हमारी रियल वैल्यू थी ये पूरी इनफाइनाइट सीरीज़ वो एक्स, और उसको हमने फाइनाइट सीरीज़ में कन्वर्ट कर दिया है ना, बीच में से उसको ब्रेक कर दिया, उसको क्या बोलेंगे आंसर को एक्स डैश। तो क्योंकि उसका आंसर हमें अप्रोक्सीमेट ही मिलेगा, एग्जैक्ट तो मिलेगा नहीं, तो ये दोनों का डिफरेंस लेंगे तो हमें एरर मिलेगी। तो ये एरर को क्या बोलते हैं, truncation error बोलते हैं। ओके, बहुत ही ईजी है ये। अब हम लास्ट एरर के बारे में बात करते हैं अभी, वो है राउंडिंग एरर्स, यानी कि हम राउंड ऑफ जो करते हैं उसकी वजह से जो एरर आती है वो। अब ये जो है वो क्यों करते हैं, क्योंकि कैलकुलेशन जो है हम करते हैं उनको, उनमें एक्यूरेसी ज़्यादा लाने के लिए हर एक डेटा में हर एक स्टेप पे हम इक्वल डिजिट रखने की ट्राई करते हैं। ओके, और वो भी कैसे, राउंडिंग ऑफ करके। ओके, तो चलिए अभी ये राउंडिंग ऑफ है क्या, उसकी वजह से क्या एरर आती है वो हम देखते हैं। बट उससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो एरर है उसको मिनिमाइज़ किस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत सिंपल एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो हम कैलकुलेट करते हैं हर एक स्टेप पे जो हम आंसर लिखते हैं उनके जो सिग्निफिकेंट फिगर जो है, यानी कि सिग्निफिकेंट डिजिट जो है वो हमें एटलीस्ट एक डिजिट ज़्यादा लेना पड़ेगा, किससे, जो डेटा दिया हुआ है ना उनके कंपेयर में। ओके, जो डेटा के अंदर जो सिग्निफिकेंट डिजिट हो गए उसके कंपेयर में हम एक सिग्निफिकेंट डिजिट जो है वो हम हर एक स्टेप में ज़्यादा लेंगे, तो ये एरर जो है उसको हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। अब ये राउंडिंग ऑफ है क्या वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ साथ में। ऑलरेडी हमने बहुत सारे एग्जाम्पल के अंदर हर एक यूनिट के अंदर ये यूज़ किया ही है। ओके, सो राउंडिंग ऑफ करना है उसका मतलब क्या होता है कि आ, इस तरह का नंबर हमें दिया हुआ है मान लो। ओके, तो उसको हम राउंडिंग ऑफ करें किसमें, फोर सिग्निफिकेंट डिजिट में करना है। तो उसकी जगह पे हम क्या लिख दे, ये लिख दे twenty two point zero five लिखा है। देखिए यहाँ पे क्या है, twenty two point zero four eight nine है, तो उसका एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू हमें लिखना है, बट हमें सिग्निफिकेंट डिजिट कितने रखने हैं, ओनली फोर ही रखने हैं, फोर से ज़्यादा ये एट नाइन है उसकी ज़रूरत नहीं है। गेटिंग? तो हम इस तरह से लिखेंगे तो यहाँ पे एरर आएगी। ओके, वैसे मैं एक आपको एक नंबर लेता हूँ, मान लो कि एक नंबर है seven point five eight four six seven one two. अब मैं उसको राउंड ऑफ करता हूँ, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे seven point, decimal up to decimal point के बाद अप टू थ्री डिजिट तक हमें करेक्ट करना है, राइट। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेवन पॉइंट फाइव एट, यहाँ पे ये सिक्स है तो ये फोर को मैं फाइव कर देता हूँ। अभी ये किस तरह से करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये मैंने लिखा, तो ये हमारा नंबर दिया हुआ है और ये हमारा जो लिखा है मैंने वो है राउंड ऑफ कर दिया। देखो यही नंबर को मैंने ये चार डिजिट में लिख दिया है। तो ये दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो एरर आएगी। तो ये दोनों का मैं डिफरेंस ले लूँ तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, minus zero point zero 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 three two eight eight आएगा, राइट। तो देखिए यहाँ पे इतनी जो एरर है वो आएगी। अब ये देखो डेसिमल पॉइंट के बाद तीन बार जीरो आया है तो वो नॉर्मली हम उसको जीरो कंसिडर कर सकते हैं एंटायर नंबर को। क्यों? क्योंकि ये बहुत छोटा नंबर हो जाएगा ना, बहुत छोटी वैल्यू हो जाएगी, तो अप्रोक्सीमेट वो जीरो होगी, लेकिन एक्चुअल में ये आएगा नंबर, राइट। तो ये हमारी क्या आ गई, एरर आ गई, तो उसको हम बोलते हैं राउंड ऑफ एरर। ओके, चलिए तो अभी राउंड ऑफ किस तरह से करना है वो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू। तो सी यहाँ पे बहुत ही इजी एग्जाम्पल दिया हुआ है कि <clears throat> ये सारे नंबर्स जो दिए हुए हैं यहाँ पे, ये जो मैं बता रहा हूँ बॉक्स में लेफ्ट साइड पे, उनको हमें फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स में लिखना है। ओके, राउंड ऑफ करना है, लेकिन सिग्निफिकेंट फिगर कितने रहने चाहिए हमारे, फोर। तो किस तरह से लिखेंगे हर एक नंबर को, सी ये ट्वेंटी टू डेसिमल पॉइंट है, उसके बाद हमें क्या लेना है, दो ही नंबर लेना है, फोर करना है, तो जीरो फोर। तो हम इस तरह से नहीं लिख सकते, twenty two point zero four नहीं लिख सकते। राउंड ऑफ करने का मतलब क्या है, जीरो फोर के बाद क्या है, एटी नाइन है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे twenty two point zero four नहीं लिखेंगे, बट ये फोर के आगे का फिफ्थ डिजिट जो है वो क्या है, एट है, वो हमारा फाइव से ज़्यादा होना चाहिए, एट फाइव से ज़्यादा है तो ये जो लास्ट डिजिट हमारा है ना, उनको हमें इंक्रीमेंट करना है। सो फोर की जगह पे हम क्या करेंगे, उसको फाइव कर देंगे। अब ये एट नहीं होता, एट की जगह पे फोर होता है तो फोर ये फाइव के नीचे हो जाता है, बिलो हो जाता है, तो ये फोर को हम एज इट इज़ रखते हैं, राइट। सो राउंड ऑफ करने के लिए हमें कहाँ तक जाना है, तो डेसिमल पॉइंट के बाद मान लो कि ये टू डिजिट तक जीरो फोर, तो उसके आगे का देखना है ये एट, एट जो है वो फाइव से अप है, तो ये फोर की जगह पे हमें क्या लिख देना है, फाइव, तो ये राउंड ऑफ हो गया। तो ये करने की वजह से क्या होता है, एक्चुअली हमारी जो एरर है वो थोड़ी कम होती है। ओके, चलिए, तो ये राउंड ऑफ हो गया ये नंबर का। अब देखिए नेक्स्ट नंबर है हमारा ये twenty three point seven six zero five है, उसको भी हमें फोर सिग्निफिकेंट डिजिट में ही राउंड ऑफ करना है। तो देखिए ये ट्वेंटी थ्री पॉइंट, ये डेसिमल पॉइंट के बाद हमें टू ही लेना है, सेवन सिक्स। अब ये देखिए सेवन के बाद मुझे ये सिक्स लिखना है या नहीं लिखना है, क्या करना है, तो सी इसके आगे का देखिए क्या है, जीरो है, जीरो है यानी कि फाइव से बिलो है, फाइव से छोटा है, तो उसके आगे का जो डिजिट है सिक्स उसको हमें एज इट इज़ रखना है। ये जीरो की जगह पे सेवन होता तो फाइव से अप हो जाता, तो सिक्स का क्या कर देते हम सेवन, बट जीरो है फाइव से नीचे है तो सिक्स को एज इट इज़ रखेंगे, तो उसको क्या लिखेंगे twenty three point seventy six. Similarly मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ थोड़ा जूम करके, देखिए ये नंबर twenty eight point seven one है, तो ये देखो ये आगे का जो नंबर है टू है, वो फाइव से बिलो है, तो सेवन वन ही हम लिखेंगे। देखिए twenty eight point seven one, ये वन को हमें एज इट इज़ करना है, उसमें इंक्रीमेंट देना नहीं है। वैसे ही देखिए आगे का ये seventy five point two four, four के बाद का डिजिट वन है तो वो फाइव से कम है, तो फोर को एज इट इज़ रखेंगे तो क्या आएगा seventy five point two four ही लिखेंगे राउंड ऑफ में। अभी देखिए नेक्स्ट सिक्स पॉइंट है ना, सिक्स पॉइंट, अभी हमें फोर सिग्निफिकेंट डिजिट चाहिए तो डेसिमल पॉइंट के बाद थ्री डिजिट लेना है, तो टू लिखता हूँ, एट लिखता हूँ। अब नेक्स्ट क्या आएगा फोर, तो फोर लिखना चाहिए या नहीं लिखना चाहिए, फोर लिखे या फाइव लिखे, तो फोर के आगे का देखिए तीन है, तो थ्री जो है वो फाइव से बिलो है, तो फोर को हम एज इट इज़ लिखेंगे, मतलब हमारा राउंड ऑफ का आंसर क्या आएगा six point two eight four आएगा। गेटिंग। सिमिलरली अभी देखिए प्रॉब्लम क्या आती है कि इस तरह से ये फाइव से अप आता है तो हम फोर की जगह पे हमने क्या लिख दिया फाइव, मतलब कि एक इंक्रीमेंट कर दिया, और फाइव से अप आता है तो हमें इंक्रीमेंट करना है एक, मतलब प्लस वन में लिख देता हूँ। फाइव से बिलो आता है नेक्स्ट डिजिट तो हमें एज इट इज़ रखना है, राइट, तो मैं इक्वल लिख देता हूँ। बट फाइव आ गया तो क्या करना है, है ना, फाइव से अप हो तो हम एक इंक्रीमेंट कर देते हैं उसके जो प्रीवियस डिजिट होता है उनको, फाइव से बिलो हो तो एज इट इज़ रखते हैं, बट फाइव हो तो क्या करना है, तो सी यहाँ पे एग्जाम्पल बताता हूँ मैं आपको। फाइव है तो क्या करना है, तो फाइव है तो उसके पीछे वाला जो डिजिट है ये चेक करना है।
ये जो इवन होता है तो उसको एज it is रखना है इक्वल, बट और होता है तो उसमें क्या करना है, हमें वन का इंक्रीमेंट करना है। ओके, तो ये मैंने बता दिया, लेकिन मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ। सी ये एक नंबर है, उसको हमें फोर डिजिट में लिखना है। तो सी ये क्या है, नाइन पॉइंट, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नाइन पॉइंट एट सिक्स, ये तीन डिजिट लिख दिया। अभी हमें फोर लिखना है तो यहाँ पे फोर है और राउंड ऑफ करना है तो हमें फोर के आगे का देखना है, तो ये क्या है, फाइव। अब फाइव से अप होता है सिक्स सेवन एट, तो हम फोर, फोर की जगह पे क्या लिख देते हैं, फाइव। समझ में आया? फोर की जगह पे क्या लिख देते हैं, फाइव। फाइव से नीचे होता बिलो थ्री फोर होता तो फोर को एज it is रखते, बट यहाँ पे क्या है, फाइव है। फाइव है तो हमें देखना है ये जो उसके आगे का डिजिट मतलब कि फोर, ये मैंने लिखा वो फोर, फोर कैसा है, ऑड है या इवन है, तो फोर क्या है हमारा, ये इवन है, राइट। इवन है तो एज it is लिखना है, तो फोर को एज it is रखने दो, रहने दो, तो हमारा आंसर क्या आएगा राउंड ऑफ के बाद nine point eight six four. Okay, चलो और हो तो क्या करना है वो भी यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखो ये हमें दिया हुआ है एग्जाम्पल, तो ये क्या है seven point three four five six. अब हमें अप टू फोर डिजिट तक ही लिखना है, तो देखिए मैं लिखता हूँ seven point three four, three digit तो लिख दिए, अभी मुझे ये फाइव लिखना है। ओके, तो ये फाइव है और उसके आगे का देखिए आप क्या है, सिक्स है, तो ये सिक्स जो है वो फाइव से अप हो गया, अबव हो गया, तो ये फाइव में हमें इंक्रीमेंट दे देना है, तो फाइव की जगह पे हम क्या दे लिखेंगे, सिक्स। गेटिंग? तो ये हमारा आंसर आ जाएगा राउंड ऑफ के बाद। गेटिंग? और एक मैं नंबर देता हूँ आपको five point four seven, sorry four three five five. अब मुझे राउंड ऑफ करके फोर डिजिट ही लिखने हैं, तो मैं फोर डिजिट लिखता हूँ, फाइव पॉइंट फोर थ्री लिख दिया मैंने, तीन तो हो गए। अब ये चौथा मुझे लिखना है यहाँ पे, तो मैं फाइव लिखूँ, सिक्स लिखूँ, क्या लिखूँ? तो उसके आगे का देखिए ये क्या है हमारा दूसरा, मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ये देखना है हमें फाइव। फाइव जो है यहाँ पे फाइव के अप होता है सिक्स सेवन, तो ये फाइव का हम सिक्स कर देते हैं। थ्री फोर होता है तो फाइव को हम एज it is लिख देते हैं, राइट। बट यहाँ पे फाइव है तो हमें ये फाइव देखना है, ये आगे वाला डिजिट जो मैंने ये रेड कलर के सर्कल में बताया वो देखना है, वो और है कि इवन है। तो फाइव क्या है, और है, तो उसका हमें इंक्रीमेंट करना है, तो हम क्या लिखेंगे, सिक्स।
ओके, अभी फाइव की जगह पे फोर होता तो वो इवन हो जाता, तो हम उसको यहाँ पे फोर होता तो फोर ही लिख देते, समझ में आया? ओके, तो ये राउंड अप का जो है पूरा प्रोसीजर है, तो उसकी वजह से जो भी एरर आती है उसको हम बोलते हैं राउंडिंग एरर। ओके, तो ये टाइप्स ऑफ एरर के बारे में हमने देखा आज। सो लास्ट में हमने ये एरर देखी, राउंडिंग एरर, और राउंडिंग ऑफ किस तरह से करना है वो भी मैंने एग्जांपल के थ्रू आपको बताया है। ये जो राउंडिंग ऑफ जो है ना वो हमने बहुत सारे एग्जांपल में, सारे के सारे एग्जांपल में यूज़ किया ही है, है ना। हमें देते हैं कि correct up to three decimal places या फोर डेसिमल प्लेसेस या टू डेसिमल प्लेसेस, तब हम राउंड ऑफ करते ही है। गेटिंग? सो कंप्यूटेशन करते वक्त हमारे पास बहुत सारे डिजिट आते हैं, तो हम पूरा का पूरा जो नंबर है वो तो लिखते ही नहीं, राउंड ऑफ करके हम उसको शॉर्ट ही लिखेंगे, तब जाके हमारा जो कैलकुलेशन है वो हमारा इजी हो जाएगा, हमारा टाइम भी कम जाएगा, राइट? गेटिंग? सो आज हम यहाँ पर स्टॉप करते हैं। आज हमने देखा मेन दो topic, types of error and rounding off किस तरह से करते हैं वो। नेक्स्ट वीडियो में हम यही यूनिट में आगे के टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे।